जैहिंद वन्देमात्राम साथियों बात करेंगे पृतितन तरह आज की अपडेट की और जो आप लोग मेरे से कमेंट बॉक्शन पूछ रहे हैं उनकी साथियों दो से तीन कोर्सिस के जो आपका डेट सीट है वो जारी कर दी गई है और साथ के साथ और भी काभी सारी अपड न करता हूं साधिय बात करते हैं सबसे पहले जो आज की अपडेट है उसके बारे में परस्ट संस्टर के एक्जाम वर्हें जा रहे हैं उसकी आज लाजट है तो नहीं भृता है तो आज आप उसको जरूरningar वह आगे ना की पर्षए सकरते हैं उसको ऊपना युजल यजिस UGC Net का exam form fill करना है तो UGC Net के लिए आप अपने form भर सकते हैं उसके लिए जो लाज़ डेट है वो आपकी 17 जनवरी है 17 जनवरी से आप अपना UGC Net और JRF के लिए apply कर सकते हैं तो जो डिसमबर 2022 के form है वो आपके 17 जनवरी लाज़ डेट है और जो इसका exam है वो आपका 20 फरवरी से लेकर और 10 मार्च के बीच में कराया जाएगा तो आप उपाम भर सकते हैं इससे आगे बात करें साथ हो कुछ courses की जो date sheet है वो जारी कर दी गई है लेकिन ये वो courses हैं जो आपके university campus में चलते हैं जैसे आपका B.Sc. Agriculture, Food and Science, M.Sc. Yoga and Science तो इस type के courses हैं उनकी कल date sheet जारी कर दी गई है वो मैंने अपने facebook page पर डाली हुई है वहां से जाकर आप देख सकते हैं यति आपने facebook page को follow नहीं किया है तो उसको आप जरूर follow कर लीजिए वह इससे आगे बात करें साथियो जो आप लोग मेरे से comment box में question पूछ रहे हैं उसके बारे में तो बच्चे पूछ रहे हैं कि हमारा first semester का result है वो कब तक आएगा तो first semester के result को लेकर बच्चे काफी परिशान है तो साथियो मैंने इसके लिए पहले भी बताया था जो first semester का result है व तो date seat बहुत जल्द आने वाली है हो सकता है कभी भी आपकी date seat जारी की जा सकती है तो उसके लिए आपको ज़्यादा परिशान होने की आउशकता नहीं है आपके जो exam है वो January के last से ही start हो सकते हैं तो साथियो almost मैंने सब सारी चीज़ें आपको clear कर दी है यदि अभी भी कोई doubt या question रह गया है तो आप मेरे से comment box में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जद होगा उसका answer यह उसपर बनाने की पूरी कोसिस करूंगा तो चलिए साथ हो मिलते हैं आप से नेक वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जै हिंद चै भरत